साथियों, आप अपने लैपटॉप को या अपने पीसी को वाईफाई से कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं, अपने फ़ोन के वाईफाई से या अदर कोई आपने वाईफाई ले रखा है उससे, और आपके पास एक मैसेज आता है Unidentified Network, और ये हटता नहीं है, प्रॉब्लम बन जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, हम आसानी से उसका सोल्यूशन कर सकते हैं। सिंपल सा है, सिंपल से स्टेप आपने अपना लिया, हंड्रेड परसेंट ये वर्केबल है। और इसी कारण से ये होता है। किस कारण से होता है, एक बार लैपटॉप स्क्रीन पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे नज़र मारिए, आपके पास यहाँ पे दिखा रहा है No Internet Access, दिखा रहा है ना। हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखा रहा है ओप्पो थर्टी थ्री मेरा मोबाइल से मैंने कनेक्ट किया हुआ है, ये दिखा रहा है कनेक्टेड, लेकिन ऊपर आ रहा है Unidentified Network. हम नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर में जाके देखेंगे तो यहाँ भी दिखा रहा है Unidentified Network, दिखा रहा है ना, यानी कि इंटरनेट नहीं चल रहा है। तो क्या दिक्कत हो सकती है, इसको हम कैसे हटाएंगे वो देखिए मैं आपको बताता हूँ। आप इधर जाएंगे अपने चेंज अडेप्टर सेटिंग के अंदर, हम यहाँ से चेंज अडेप्टर सेटिंग पे क्लिक करेंगे। इधर देखो कनेक्ट है ना, कोई क्रॉस नहीं आ रहा, लेकिन अनआइडेंटिफाई दिखा रहा है इसको। तो यहाँ पे हम राइट क्लिक यूज़ करेंगे और इस पे चले जाएंगे प्रॉपर्टीज़ में। प्रॉपर्टीज़ के अंदर आपको दो इंटरनेट प्रोटोकॉल नज़र आएंगे, वर्जन सिक्स और वर्जन फोर, ठीक है। तो वर्जन फोर पे यहाँ पे डबल क्लिक यूज़ करें या सिंगल क्लिक करके आप यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ नज़र डालोगे, आपके पास एक आईपी एड्रेस डला हुआ होगा। ये आईपी एड्रेस डलता है ब्रॉडबैंड के कनेक्शन के लिए, उसका आईपी एड्रेस जानने के लिए, ठीक है। ये कनेक्टिविटी हमको नहीं चाहिए, हम यहाँ से इसको obtain an IP address automatically यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको भी हम ऑटोमेटिकली पे क्लिक कर देंगे और इसको कर देंगे ओके, यहाँ से कर देंगे क्लोज। अब ये आइडेंटिफाई करेगा, देखो यहाँ पे करने लग रहा है ना, और ये कनेक्ट हो गया। इसको अब हम बेसिक क्लोज कर देंगे। यहाँ पे देखो आपका नेट चल गया, इंटरनेट एक्सेस। सिर्फ ये प्रॉब्लम मिलेगी, आप आसानी से कर पाएंगे।
उम्मीद है आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। हमें कमेंट्स में बताइए, हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, हमें लाइक कीजिए, और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।